गुड मॉर्निंग टू ऑल कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत बढ़िया और मज़े में होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ अपना छोटू सा व्लॉग जिससे कि आप लोग भी मेरे बारे में थोड़ा सा जान पाओ कि मैं क्या करती हूँ दिन भर सिर्फ़ videos रील्स ही बनाती हूँ या फिर कुछ और भी करती हूँ। तो बस मेरी सुबह से ही मैंने अपने व्लॉग की स्टार्टिंग की है। तो आज मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब है तो बच्चे चले गए हैं, हस्बैंड भी चले गए हैं ऑफ़िस। उसके बाद मैं उठी हूँ, फिर मैंने उठने के बाद में किचन का देखा है अपना हाल। तो ये किचन का पड़ा हुआ है हाल। और आज बच्चे और ये ब्रेड खा के ही काम चला के गए हैं। एक्चुअली मेरे पेट में बहुत तेज़ दर्द हो रहा था और आ गया है हल्का सा फीवर। तो बस मैं लंच की तैयारी कर रही हूँ। तो लंच में मैं बनाने वाली हूँ बैंगन का भरता। तो मैंने बैंगन भूनने के लिए रख दिए हैं। इसमें थोड़ा सा लगाया है ऑयल। उसके बाद मैं देख रही हूँ मैं कि मेरे लिए कुछ छोड़ के गए हैं यार ये लोग या फिर नहीं। तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता यार कि मेरी तबीयत ख़राब है, मेरे लिए कुछ ना बनाया हो। तो मेरे लिए वो देखिए चाय थोड़ी सी छोड़ गए हैं कि मैं उठूँगी तो अपना चाय पी लूँगी। और फ्रिज में देखती हूँ कि मेरे लिए ब्रेड छोड़ के गए हैं या नहीं, लेकिन है भाई ब्रेड है। तो मैं ब्रेड निकालूँगी और अपने लिए ब्रेड, दो ब्रेड सेकूँगी और चाय पी लूँगी, थोड़ी सी एनर्जी आ जाएगी। उसके बाद मैं करूँगी मैं अपना काम स्टार्ट, क्योंकि बच्चे सुबह तो ब्रेड खा के चले गए हैं, लेकिन अब लंच तो उनको प्रॉपर मिलना ही चाहिए। तो बस मैं अपना बैंगन भूनने के लिए रख दिए हैं। जितनी देर में बैंगन भुनेंगे उतनी देर में मैं कर लूँगी अपना ब्रेकफास्ट। और मैंने लिए हैं दो ब्रेड और चाय। मैं यहाँ बैठ के पहले अपना इंजॉय करूँगी। उसके बाद मैं करना स्टार्ट किया है मैंने काम। बैंगन मेरे भुन रहे हैं अभी तक, क्योंकि बहुत स्लो गैस पर मैं भून रही हूँ उनको, क्योंकि अगर फास्ट गैस कर दूँगी तो फिर वही है कि ना जल जाएँगे वो। तो फिर अभी मैंने बेडशीट साफ़ कर लिया और बेडशीट साफ़ करने का तरीका मेरा देखा ही कि मैं गद्दे पहले <laughs> ऊपर की साइड में निकालती हूँ, फिर बेडशीट डाल देती हूँ तो वो फंस जाती है उसके अंदर। तो बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी होती है और एकदम से फिक्स हो जाती है बेडशीट इस तरीके से। और फिर मैं आ गई हूँ वापस किचन में, तो मेरे बैंगन बिल्कुल भुन चुके हैं, मर चुके हैं बेचारे, जान निकल गई है उनकी। तो बस वो मैंने निकाल के थाली में रख आई हूँ, ठंडे होंगे तब तक मैंने इस साइड में कर लिए हैं अपने सोफ़े वोफ़े साफ़। और मैं हाथ से सोफ़े साफ़ कभी नहीं करती हूँ, मेरे नेल्स जाते हैं टूट, इसलिए मैंने एक कॉम बना रखा है। तो कॉम से मैं इनके जो कवर, सोफ़े के जो कवर हैं वो अच्छे से फिक्स कर देती हूँ, क्योंकि ढीले ढाले से जो कवर रहते हैं वो मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगते हैं। तो यहाँ लगा लिया मैंने फटाफट से झाड़ू और वीडियो मैंने फास्ट कर दिया, मज़ा आता है देखने में। तो यहाँ मैंने झाड़ू लगा लिया है, क्योंकि मुझे काम वाली, भाई मेरे हस्बैंड को रहता है कि काम वाली लगा ले तो इतना क्यों परेशान होती है, लेकिन मुझे काम वाली का काम बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। मैं खुद मेहनत कर सकती हूँ, लेकिन बस काम वाली के पीछे पीछे ना मैं घूम नहीं सकती और उसके साथ मैं अपना दिमाग नहीं ख़राब कर सकती। तो बस मैंने यहाँ झाड़ू लगा लिया। झाड़ू लगाने के बाद मैं यहाँ भर लिया है मैंने पूरे घर का कूड़ा इकट्ठा करके भर दिया है। कूड़े वाली गाड़ी निकल के जा चुकी है कि सुबह जल्दी निकल जाती है वो, और मेरी तबीयत ख़राब थी तो मैं सो के ही नहीं उठी थी, इस वजह से चलो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, कल फेंक कल फेंक देंगे इस वाले कूड़े को। तो यहाँ मैंने कूड़ा भर दिया है। और डस्टर का मेरे का हमेशा क्या होता है कि मैं डस्टबिन में रख देती हूँ डस्टर को, और कूड़े के साथ मैं डस्टर भी हमेशा फेंक देती हूँ। अब ये नया लेकर आए हैं।
तो देखते हैं कब तक ये रहता है। और यहाँ मैंने डस्टिंग कर लिया झाड़ू लगाने के बाद में ही मैं डस्टिंग करती हूँ, क्योंकि झाड़ू लगाते टाइम, उससे पहले डस्टिंग कर दो तो फिर झाड़ू लगाते टाइम पे थोड़ा बहुत तो डस्ट वापस हो जाता है। इसलिए मैंने ये फटाफट से क्लीन कर दिया है और पूरे घर में ना डस्टिंग थोड़ी सी मतलब रोज़ ही करनी पड़ती है, क्योंकि गर्मियाँ हैं तो अभी धूल मिट्टी ज़्यादा उड़ती है, हवा भी चलती है तो हो ही जाता है। फिर मैंने यहाँ लगा दिया है वाइपर पर डाल के पोछा। वैसे मैं मोस्टली बैठ के पोछा लगाती हूँ, लेकिन आज मेरी हिम्मत है नहीं। तो मैंने वाइपर पर लगा के डाल के इस तरीके से फटाफट से लगा दिया है <laughs> पोछा। बन गई हूँ आज मैं काम वाली बाई। और काम करते करते थोड़ी सी तो एनर्जी आई गई है। यहाँ मैं लेकर आई हूँ टोकरी पीछे से, क्योंकि मेरे पीछे इसमें प्याज रखा हुआ था, लेकिन आज मेरे घर में हो रहे हैं टमाटर की बरसात। देखिए इतने सारे टमाटर हैं मेरे यहाँ पे कि मैं फ्रिज की बकेट में रखती ये तो फिर उसमें लग रहा था मुझे ख़राब ना हो जाए तो इसमें हवा नीचे से लगती रहेगी और फ्रिज में मैं अच्छे से इसमें रख दूँगी। टोकरी भी मैंने निकाली है फ्रिज वाली। और देखिए टमाटर कितने ज़्यादा टमाटर हैं। एक्चुअली ये टमाटर इतने ज़्यादा मेरे घर पे इसलिए हैं क्योंकि अभी मेरे हस्बैंड गए थे गाँव तो वो गाँव से भी टमाटर ले आए थे क्योंकि वो वहाँ जो घर में काफ़ी जगह होती है, गाँव में घर बहुत बड़े बड़े होते हैं तो वहाँ मेरे जो इन लॉज हैं वो टमाटर कर लेते हैं घर में ही तो घर के कुछ टमाटर थे और बाकी टमाटर मेरी दीदी की साइड में मतलब मेरी जो सिस्टर इन लॉ हैं वो भी कर लेती हैं, उनके यहाँ दो तीन प्लॉट खाली पड़े हुए हैं तो उसमें भी वो टमाटर हो जाते हैं। तो बस वहाँ से टमाटर आ गए, गाँव से भी टमाटर आ गए तो ढेर सारे हो गए टमाटर। अब क्या करूँ मैं समझ में नहीं आ रहा। इधर मैंने बैंगन छील मतलब जो भुने हुए बैंगन थे छिलका उतार दिया है। और इसमें से मैं क्या कर रही हूँ कि ना थोड़े से ज़्यादा बीज होते हैं ना वो मैंने बैंगन से निकाल दिए हैं क्योंकि मेरे हस्बैंड के है स्टोन तो उनको बीज खाने के लिए मना किया हुआ है। तो बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट वाला जो पोर्शन होता है वो बैंगन का, बस वही मैंने निकाला है। और बाकी मैं बीच में से ना खोल के ये भी देख ले रही हूँ कि वैसे तो बाहर से बैंगन बहुत अच्छे थे, फ्रेश थे और घर के ही हैं मतलब वो प्लॉट में ही जो आ, मेरी दीदी के हस्बैंड करते रहते हैं तो उन्होंने कर रखे थे। तो बैंगन तो बहुत अच्छे थे, इसका भरता भी बहुत टेस्टी बनेगा, हाँ बहुत मज़ेदार बनेगा। तो पूरी रेसिपी ना मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ में। आज तो अभी तो मैं बस व्लॉग ही डाल रही हूँ। तो इधर मैंने ये बैंगन पूरे कर लिए हैं और बहुत सॉफ्ट हो गए थे तो मैंने नाइफ़ से ही ऐसे करके कर करके रख दिए हैं। और इधर मैंने कर लिया है काम और किचन का प्लेटफॉर्म मैं पूरा क्लीन करने के बाद मैं जाऊँगी नहाने के लिए। उसके बाद बच्चे आएँगे तब तक बैंगन का भरता बनाऊँगी और चार छः रोटियाँ बनाऊँगी। क्योंकि आज मेरा बजा हुआ है बिल्कुल बैंड तो मैंने इधर किचन साफ़ कर लिया। और क्या है कि बैंगन मैंने जब भूने थे तो जो गै, जो गैस के जो बर्नर होते हैं उसमें वो जो पानी निकलता है बैंगन का वो चला जाता है। इसलिए मैंने बर्नर भी निकाल दिए हैं, वो पूरा क्लीन कर दूँगी जिससे कि ना गैस अच्छे से ना उनके होल में से गैस अच्छे से निकल पाएगी, वरना वो होल बंद ही हो जाते हैं तो गैस स्लो हो जाएगी। बाद में चौक हो जाएगी, गड़बड़ होगी, उससे अच्छा है कि अभी क्लीन कर ही दो। तो बस मैंने ये कर दिया है। तो I hope आज का मेरा व्लॉग आप।